ओम सिरी गनी सायनम दोस्तो एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार अप्रेल गुरूवार की रासी फल के बारे में कीह दिन मित्षन रासी वालो के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीज़ों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीज़ों से इनको साथधान देना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहीगा मिथों नाशी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज विध्यार्तियों को इंटर्व्यू वे केरियर सम्मंदित परिक्षाओं में सफलता मिलने की पूरी संभावना हैं इसलिए अपनी पढ़ाई के परती एकाग रचित रहें आपकी संतुलित दिन्चरिया की वज़े से अधिक्तर काम आज समय पर पूरे होते जाएंगे साथी साथ दोस्तों किसी धार्मिक प्रवर्ति के व्यक्ति से आज आपकी मुलाकात आपकी विचारधारा में शकार अत्मक परिवर्तन लाएगी तथा जीवन से जुड़े प्रते कार को करने का बहतरी नजरिया आज आपको प्राप्त होगा आर्थिक इस्तिती भी आज आपकी काफी अच्छी रहेगी रिष्टेदारों के साथ मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम बनेंगे और संबंदों में नजदी की आएंगी पिछले कुछ समय से जिन कारों के प्रती आप मेहनत कर रहे थे आज उसके सुब प्रेणाम उमीद से ज़्यादा आपको प्राप्त होंगे धार में कारों के प्रती आज आपका रुजहान बढ़ेगा पिछले कुछ समय से जिन कामों में रुकावट आ रही थी वे आज बहुती सहज और आसान तरीके से हल हो जाएंगे वस्त्र आबूशन जैसी खरीदारी में भी आज समय व्यतित होगा समय आपके पक्ष में हैं इसका सम्मान करें किसी सुब समाचार के मिलने से घर परिवार में आज खुसी का माहूल रहेगा आपकी महनत वे परिश्रम से कोई महत्पपून कर रहे आज संपन होगा आपकी योगता और छमता पर परिवार के सदस से गर्व महसूस करेंगे किसी विश्वेशनिये व्यक्ति की शला और शयोग आपकी खोई हुई परिश्ठा को दुबारा हासिल करवाएगा जिससे आपके आत्म विश्वास में वरद्दी होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन भी आज संपन होगा दोस्तो आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा दिन सिद्ध होगा दोस्तो आज आपको नहीं नहीं सफलता हैं मिलने के अनिको योग हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है दोस्तों के साथ आज फिजूल घूमने फिरने में अपना समय व्यर्थ ना करें अपनी शाररिक उर्जा को बना कर रखें आलस्वे मनोरंजन में समय व्यतीत करने की वज़े से बनते कामों में रुकावट आ सकती है अपने महत्वपूर्ण दस्तावेज समाल कर रखें कोई इनका गलत इस्तमाल भी कर सकता है और इसकी वज़े से आपके स्वाभीमान को भी ठेस पहुँच सकती है संतान की गत्य विदियों पर पैनी नजर रखें बच्चों की समस्याओं को सांती पूर्वक सुल्जाएं उन्हें डाटने वे गुस्सा करने से उनके अंदर हिंता की भावना उपज सकती है कालपनिक बातों पर अधिक ध्यान ना देकर यथार्थ पर विश्वास करें परन्तु ध्यान रहे कि किसी भी कार्रे को करने से पहले उसके अच्छे बुरे पहलों पर आप विचार अती आवश्चा करें क्योंकि कुछ गलत होने की भी संभावना लग रही है साथि साथ आज अधिकतर समय घर से बाहर व्यतीत करना पड़ सकता है परन्तु सफलता प्राप्त करने के लिए मर्यादाओं का ध्यान रखना आपके लिए आवश्चक है कोई भी अनुचित कार रहें और आपका क्रोध पूर्ण वैवार आपकी योजनाओं को डगम अगा सकता है साफधान रहें दोस्तो दूसरों के सुजावों पर गंभीरता से विचार करें तता फिजूर खर्ची से बचें अचानक ही किसी प्रकार के महत्वपूर्ण खर्चे सामने आ सकते हैं साथ साथ किसी निकट संबंदी से भी मतबेद होने की आज पूरी संभवना हैं साफधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जबकि लवलाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तो विवाहित जीवन आज शुक में रहेगा प्रेम संबंदों में आज काफी मजबूती आएगी प्रेम संबंदों के लिए आज का दिन बहुती आपके अनुकूल हैं परिवारिक गति विदियो में आपका शयोग और समर्पन वातावरण को और भी अधिक खुस नुमा बनाएगा तथा आपसे संबंदों में और अधिक नजदी कियाएंगी पती पतिनी के संबंदों में मधूरता रहेगी किसी भी महत्वपूर्ण कार्रे में अपने जीवन साती की आपसला हवस्च चले आज का दिन आपके प्रेम संबंदों को मजबूत बनाने के लिए एक बहुती अच्छा दिन शाबित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रह इस्तितियां आपके पक्ष में हैं कुछ अच्छे कार्रे आपके सफल होंगे तथा तरक्की के उचित अवसर आपको प्राप्त होंगे नोकरी पेशा व्यक्ति अपने कार्रे को बहुत अधिक ध्यान पूर्वक करें कोई गल्ती होने की भी आज संभाव ना है दोस्तो देनिक आय में व्रत्ती होगी आयात नियात संबंदित कार्रों में अधिक ध्यान केंद्रित करें कोई बड़ा अनुबंद मिलने की आज संभावना है नोकरी पेशा व्यक्तियों को अपना टारगेट पूरा करने से तरक्की मिल सकती है आज कुछ नए अनुबंद मिलने की संभावना है कोई भी डील फाइनल करते समय समझदारी और सूजबूज से काम ले लाब के मार्ग प्रस्तत होने के आज योग बन रहे हैं अथे समय का आप भरपूर सद्यूपयोग करें दोस्तों वैवसाई गतिविदियां आज सुचारू रूप से चलती रहेंगी परन्तु नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को अपने कारों के पिर्ती थोड़ा साबधान रहने की वियाव सकता है अन्यता अधिकारी वर्ग की नाराजगी का भी आपको शिकार होना पड़ सकता है वैवसाई के विचार संबंदित रूप रेका पर किसी भी कारे को आज इस्तगित करें आर्थिक सादनों में आज व्रद्धी होगी परन्तु किसी भी प्रकार के अनुचित कारे को करने से आपको बचना होगा दोस्तो प्रॉपर्टी से सम्मध्य तकारों में पेपर वर्क पर आप अधिक ध्यान दें जरासी साबधानी आपको किसी बहुत बड़ी मुसीबत से बचा सकती है नोकरी पेशा व्यक्तियों से बौस्वे अधिकारी वर्ग आज प्रसन रहेंगे प्रमोशन मिलने के भी आज योग बन रहे हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज गिरने से या वाहन आदी से चोट लगने की संभावना बन सकती है इसलिए आज आप अत्यादिक सावधानी बरते हैं वैसे आज आपका स्वास्त बहुत यच्छा रहेगा साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपई क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद केले के व्रक्ष पर जल अर्पित करके सुद्ध घी का एक दीपक जलाएं और भगवान श्री हरी विश्णू जी के मंत्र ओम नामो भगवते वाशुदेवाए नमहा मंत्र का आप 108 बार बहुती सच्चे मन से स्रद्ध बाब से आप जाप करें जहां दोस्तो ऐसा करने से भगवान श्री हरी विश्णू जी बहुत जल्द प्रसन होंगे आपके समस्त कष्टो को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशानिया चल रही है सभी परेशानियों कांत करेंगे और भगवान श्री हरी विश्णू अवस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूले धन्यवाद